Hello everyone, welcome to Unite Educations. Unite Education में आप सभी का स्वागत है। आज हम 11 JULY 2020 के करंट अफेयर्स कवर करेंगे, जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए ज़रूरी होंगे। यह वीडियो लेक्चर बाइलिंगुअल होगा, आपको यहाँ पे हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चंस मिलेंगे। आप हमें वेरियस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर फॉलो कर सकते हैं, जैसे Facebook, Instagram and Telegram. Telegram पर एक डिस्कशन ग्रुप भी बना दिया गया है आपके लिए, जहाँ पे आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इन सभी प्लेटफॉर्म्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिए गए हैं। आइए शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो। अब first question of the day is, which country has formally notified the United Nations of its decision of withdrawal from the global health body WHO? किस देश ने विश्व स्वास्थ्य निकाय डब्ल्यू एच ओ से वापसी के अपने निर्णय को संयुक्त राष्ट्र को औपचारिक रूप से अधिसूचित किया है? तो इसका उत्तर देख लेते हैं। Option B is the correct one और that is United States of America. संयुक्त राज्य अमेरिका ने यह फैसला लिया है कि वो डब्ल्यू एच ओ से डब्ल्यू एच ओ से अपने आप को बाहर कर लेगा। यहाँ पे यूएसओ की भागीदारी डब्ल्यू एच ओ में बहुत बड़ी थी, बिकॉज 21 जून 1948 से डब्ल्यू एच ओ का पार्ट रहा था यूएसए और लगभग 450 million 450 million US dollars per annum, मतलब प्रति वर्ष यहाँ पे यूएसए डब्ल्यू एच ओ में दिया करता था। यूएसए का हम मैप पे देख लेते हैं एक बार, तो आप देख सकते हैं ये है इंडिया इस जगह पे, और इंडिया से जब हम वेस्ट की साइड में जाएंगे तब यहाँ पे हमें मिलेगा यूएसए, नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट के अंदर। यहाँ पे जूम मैप पे एक आप अच्छे से और देख सकते हैं, ये है यूएसए और ये कनाडा। कनाडा के पास में ये जो पार्ट है जिसे अलास्का कहते हैं, ये भी यूएसए का ही पार्ट है। यूएसए के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है डोनाल्ड ट्रंप और ये रिपब्लिकन पार्टी से बिलोंग करते हैं। यहाँ पे दूसरी जो पार्टी है उसका नाम है डेमोक्रेट्स, और डेमोक्रेट्स पार्टी से जो अभी 2020 के जो इलेक्शंस होने वाले हैं यूएसए में, उससे खड़े हो रहे हैं Joe Biden. Joe Biden Democrats party से डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ खड़े होने वाले हैं। यूएसए की जो कैपिटल है उसका नाम है वॉशिंगटन डीसी। वॉशिंगटन डीसी में कुछ हेडक्वार्टर्स भी हैं, जैसे आईएमएफ का हेडक्वार्टर, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर, इसके अलावा इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन का हेडक्वार्टर्स और इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन का हेडक्वार्टर्स। ये सब हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी में है। और एक चीज़ ध्यान रखिएगा, यूएसए में डुअल सिटीजनशिप होती है, मतलब दोहरी नागरिकता होती है। इसका मतलब ये है कि वहाँ पर राज्य की भी एक नागरिकता होती है आपकी और एक जो यूएसए खुद कंट्री है उसकी नागरिकता।
Next question is which butterfly has become the largest butterfly in India? कौन सी तितली भारत की सबसे बड़ी तितली बन गई है? यहाँ पे आप इस तितली का एक पिक्चर देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर ये दिख रही है। इसका आंसर देख लेते हैं। Option B is the correct one, that is golden bird wing. Golden bird wing इस तितली का नाम है और ये इसकी पिक्चर है। Next question is world second largest and Asia's largest data centre Yotta N M one data centre of Yotta infrastructure of Hiranandani group is located in which Indian state? विश्व का दूसरा सबसे बड़ा और एशिया का सबसे बड़ा डेटा सेंटर हीरानंदानी ग्रुप का योटा इंफ्रास्ट्रक्चर का Yotta N M one data centre किस भारतीय राज्य में स्थित है? इसका आंसर देख लेते हैं। Option B is the correct one, that is Maharashtra. Maharashtra में डेटा सेंटर स्थित है। महाराष्ट्र के जो सीएम है उनका नाम है उद्धव ठाकरे। उद्धव ठाकरे। और यहाँ के जो गवर्नर हैं उनका नाम है बी एस कोश्यारी, भगत सिंह कोश्यारी। भगत सिंह कोश्यारी महाराष्ट्र के गवर्नर का नाम है। Next question is which bank has released 50 million US dollar in its first tranche to assistance to L and T Infrastructure Finance Limited to fund renewable energy projects in India? किस बैंक ने भारत में अक्षय ऊर्जा परियोजनाओं को वित्त पोषित करने के लिए L and T infrastructure limited को सहायता की पहली किस्त में 50 मिलियन अमेरिकी डॉलर जारी किए हैं? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Option B is the correct one और वो है Asian infrastructure investment bank. Hindi में इसका नाम है एशियाई अवसंरचना निवेश बैंक। इसके हेडक्वार्टर्स हमें मिलेंगे बीजिंग, चाइना में। इसके अलावा न्यू डेवलपमेंट बैंक के हेडक्वार्टर भी चाइना में ही मिलेंगे और एशियन डेवलपमेंट बैंक के मिलेंगे फिलीपींस में और वर्ल्ड बैंक के जो मैंने अभी आपको बताया था वॉशिंगटन डीसी, ये इनके हेडक्वार्टर्स हैं। Next question is who inaugurated 6 major bridges through video conferencing on 9th of July 2020 in Jammu Kashmir? Jammu Kashmir में 9 जुलाई 2020 को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से 6 प्रमुख पुलों का उद्घाटन किसने किया? इसका करेक्ट आंसर देखते हैं हम। Option A is the correct one, that is Rajnath Singh. Rajnath Singh ji जो कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर हैं यानी रक्षा मंत्री हैं, उन्होंने ये 6 ब्रिज का उद्घाटन किया है। Next question is the fourth edition of international meeting named Ministerial on Climate Action was held on 7 July 2020. Who is the current Union Minister of Environment, Forest and Climate Change of India?
सात जुलाई 2020 को मिनिस्ट्रियल और क्लाइमेट एक्शन नामक अंतर्राष्ट्रीय बैठक का चौथा संस्करण आयोजित किया गया। वर्तमान में केंद्रीय पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? तो इसका हम करेक्ट आंसर देख लेते हैं। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है और वो है Prakash Javadekar. Prakash Javadekar ji union minister of environment, forest and climate change के मिनिस्टर हैं। इसके अलावा इनके पास दो मिनिस्ट्रीज और हैं, एक है information and broadcasting, information and broadcasting and the second one is heavy industries and public enterprises, heavy industries and public enterprises. ये इनकी टोटल तीन मिनिस्ट्रीज हैं। Next question is who won the Formula One F one season opening Australian Grand Prix? Formula One F one season opening Australian Grand Prix किसने जीता? तो इनका हम नाम देख लेते हैं। Option A is the correct one, that is Valtteri Bottas. Valtteri Bottas ने ये खिताब जीता है और ये फिनलैंड से बिलोंग करते हैं। फिनलैंड इनकी नेटिव कंट्री है। Next question is which two country were verified to eliminate both measles and rubella, making them the first two countries in the WHO Southeast Asia region to achieve beyond their 2023 target? खसरा और रुबेला दोनों को ख़त्म करने के लिए किन दो देशों को सत्यापित किया गया है जो उन्हें 2023 के लक्ष्य से परे हासिल करने के लिए डब्ल्यू एच ओ दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र में पहले दो देश बने हैं? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Option D is the correct one, that is Maldives and Sri Lanka. Maldives और श्रीलंका दो ऐसे देश बने हैं जिन्होंने रुबेला और मीजल्स दोनों को 2023 से परे ख़त्म करने के लिए डब्ल्यू एच ओ ने इन्हें वेरीफाई किया है। मैप पे हम लोकेशन देख लेते हैं। तो आप ये जो छोटा सा पार्ट आपको दिख रहा है ये है सदर्न इंडिया, सदर्न इंडिया का पार्ट है और इससे जस्ट साउथ में यहाँ पे श्रीलंका है और इस जगह पे आता है मालदीव्स। तो ये दोनों की लोकेशन आप देख लीजिए। श्रीलंका की अगर बात करें तो यहाँ की जो कैपिटल है उसका नाम है कोलंबो और यहाँ के प्रेसिडेंट है गोटबया राजपक्षा, ये यहाँ के प्रेसिडेंट हैं। और जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं उनका नाम है महिंदा राजपक्षा। इसके अलावा इंडिया और श्रीलंका के बीच में इस जगह पे पाक स्ट्रेट और गल्फ ऑफ मन्नार, ये दोनों इंडिया और श्रीलंका को अलग करते हैं। मालदीव्स के बारे में जान लेते हैं। मालदीव्स की कैपिटल है माले और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है इब्राहिम मोहम्मद सोलेह। इब्राहिम मोहम्मद सोलेह यहाँ के प्रेसिडेंट हैं।
Next question is which country became the first industrialised country to phase out the both coal and nuclear energy? कौन सा देश कोयला और परमाणु ऊर्जा दोनों से बाहर निकलने वाला पहला औद्योगिक देश बन गया है? इसका हम आंसर देखते हैं। Option C is the correct one, that is Germany. Germany के हम एक बार मैप पे लोकेशन देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये है इंडिया, और इंडिया से जब हम नॉर्थ वेस्ट की साइड में जाएंगे यूरोपियन कॉन्टिनेंट में, तो इस जगह पे हमें मिलता है जर्मनी। जर्मनी की जो नेबर कंट्रीज है वो है Poland, Austria, France, UK and Denmark. Germany की कैपिटल है बर्लिन, और यहाँ के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है Frank Walter Steinmeier. Frank Walter Steinmeier यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम है। Next question is, a three member team has been discovered a new species of a fan throated lizard Sitana dharwensis from the barren lands of which Indian state? तीन सदस्यीय टीम ने किस भारतीय राज्य की बंजर भूमि से एक फैन थ्रोटेड छिपकली सीताना धरवंसरिस की एक नई प्रजाति की खोज की है? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Option A is the correct one, that is Karnataka. Karnataka में ये नई प्रजाति की, नई स्पीशीज़ की एक लिजर्ड यानी छिपकली मिली है। कर्नाटका की जो कैपिटल है वो है बेंगलुरु, और यहाँ के सीएम का नाम है बी एस येदियुरप्पा। येदियुरप्पा ये यहाँ के सीएम का नाम है। Next question is, which bank in India has joined hands with the Bajaj Allianz Life Insurance for bancassurance? Bharat के किस बैंक ने बजाज आलियंस के साथ बैंक इंश्योरेंस के लिए हाथ मिलाया है? बैंक इंश्योरेंस मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था कि जो कंपनियां बैंक इंश्योरेंस सेल करती है उसे बैंक इंश्योरेंस बोला जाता है। तो इसका आंसर देख लेते हैं। Option B is the correct one, that is Karur Vysya Bank. Karur Vysya Bank के जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है P R Seshadri. P R Seshadri और के वेंकटरमन। के वेंकटरमन इसके प्रेसिडेंट का नाम है और 1916 में इस बैंक की स्थापना हुई थी। Next question is, India's GDP will contract by how much percent in financial year 21 because of the COVID-19 pandemic according to the BofA Securities? BofA Securities के अनुसार दो हज़ार कोविड नाइन्टीन महामारी की वजह से फाइनेंशियल ईयर 21 में भारत की जीडीपी कितनी होगी? तो इसका आंसर देख लेते हैं। Option B is the correct one, that is 3%। इनके अनुसार 3% यहाँ पे कॉन्ट्रैक्शन होगा भारत की जीडीपी में।
Next question is which company signed license agreement and transfer of technology for Akash missile weapon system of Indian Army variant with Defence Research and Development Organisation? किस कंपनी ने रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के साथ एक भारतीय सेना वेरिएंट के आकाश मिसाइल हथियार प्रणाली के लिए लाइसेंस समझौते और प्रौद्योगिकी हस्तांतरण पर हस्ताक्षर किए हैं? तो यहाँ पे हम आंसर देख लेते हैं, इसका option C is the correct one, that is Bharat Dynamics Limited. DRDO और भारत डायनामिक्स लिमिटेड के बीच में यह समझौता हुआ है। यहाँ पे एक पिक्चर भी देख सकते हैं आकाश मिसाइल्स की। भारत डायनामिक्स लिमिटेड जो है इसकी स्थापना हुई थी 1970 में, 1970 में, और इसके जो हेडक्वार्टर्स मिलेंगे वो आपको मिलेंगे हैदराबाद तेलंगाना में। ये इसके हेडक्वार्टर्स हैं। और डीआरडीओ, डीआरडीओ की स्थापना हुई थी 1958, 1958 में, और इसकी जो चीफ है, चेयरपर्सन है, उनका नाम है doctor G Satish Reddy. Doctor G Satish Reddy इसके चेयरमैन का नाम है। और B D L Bharat Dynamics Limited ये डिफेंस मिनिस्ट्री के अंडर में आती है। Next question is the National Skill Development Corporation, a not for profit public limited company, has joined hand with which company to enhance the digital skills of the country's youth? देश के युवाओं के डिजिटल कौशल को बढ़ाने के लिए राष्ट्रीय कौशल विकास निगम एक गैर लाभकारी सार्वजनिक समिति कंपनी ने किस कंपनी के साथ हाथ मिलाया है? इसका आंसर देख लेते हैं। Option D is the correct one, that is Microsoft. Microsoft ने यहाँ पे नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉरपोरेशन के साथ हाथ मिलाया है। माइक्रोसॉफ्ट के जो सीईओ हैं उनका नाम है सत्य नडेला, सत्य नडेला, और इसके जो फाउंडर है उनका नाम है Bill Gates, Bill Gates and Paul Allen, Paul Allen, sorry Paul Allen और बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के फाउंडर्स हैं। Next question is who is the author of the book Mahavir the soldier who never died? Mahavir the soldier जो कभी मरा नहीं पुस्तक के लेखक कौन है? तो इनका हम नाम देख लेते हैं। Option C is the correct one, that is A K Shri Kumar. A K Shri Kumar इनका नाम है। Next question is USAID supported South Asia Group for Energy has collaborated with the Ministry of New and Renewable Energy, National Technical Institute to increase US-India collaboration for clean energy development. Who is the new minister of the new and renewable energy? तो USAID support ने दक्षिण एशिया ग्रुप फॉर एनर्जी का समर्थन किया और स्वच्छ ऊर्जा विकास के लिए यूएस इंडिया सहयोग बढ़ाने के लिए नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय राष्ट्रीय तकनीकी संस्थानों के साथ सहयोग किया। वर्तमान में नई और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? तो इनका हम नाम देख लेते हैं मंत्री जी का। Option A is the correct one, that is Rajkumar Singh. Rajkumar Singh ji की ये पोस्ट है new and renewable energy minister.
मतलब वर्तमान में नई और नवीकरणीय ऊर्जा के जो मंत्री हैं उनका नाम है Rajkumar Singh. Next question is who unveiled Bhubaneswar Land Use Intelligence System which would monitor changes in all government lands in Odisha by leveraging high resolution satellite imagery? किसने Bhubaneswar land use intelligence system का अनावरण किया जो कि उच्च रेजोल्यूशन इमेजरी का लाभ उठाकर ओडिशा में सभी सरकारी भूमि में बदलाव की निगरानी करेगा? इसका आंसर देख लेते हैं। Option D is the correct one, that is Naveen Patnaik. Naveen Patnaik ji जो हैं वो हैं उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर और यहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है गणेशी लाल। गणेशी लाल यहाँ के गवर्नर का नाम है। Next question is which Indian state celebrated Rythu Dinotsavam Farmers Day to mark the seventy first birth anniversary of Y S Rajasekhara Reddy? किस भारतीय राज्य ने वाई एस राजशेखर रेड्डी की इकहत्तरवीं जयंती को चिन्हित करने के लिए रायतु दिनोत्सवम यानी किसान दिवस मनाया? इसका आंसर देख लेते हैं। Option D is the correct one, that is Andhra Pradesh. Andhra Pradesh की सरकार ने यह दिवस सेलिब्रेट किया था। Next question is which company has launched Compact XL, India's first machine to automate the manual process of molecular diagnostic tests like RT-PCR test for COVID-19 on 7 JULY 2020? 7 JULY 2020 को कोविड 19 जैसे आरटीपीसीआर परीक्षण जैसे आणविक नैदानिक परीक्षणों की मैनुअल प्रक्रियाओं को स्वचालित करने के लिए किस कंपनी ने कॉम्पैक्ट एक्सएल भारत की पहली मशीन लॉन्च की? तो इसका हम नाम देख लेते हैं। Option B is the correct one, that is My Lab Discovery Solutions. My Lab Discovery Solutions इसका नाम है। Next question is who has been signed as brand ambassador of Luxury Ride? Luxury Ride के ब्रांड एम्बेसडर के रूप में किसे हस्ताक्षरित किया गया है? ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है और उनका नाम है सुखबीर सिंह। तो ये थे हमारे आज के करंट अफेयर्स। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। टेलीग्राम चैनल को आप ज़रूर से ज्वाइन करें जिससे कि फ्री पीडीएफ्स आपको मिल सके। Thank you very much for watching this video. Have a great day.